बॉलिवुड में अब तक सौतनों के रिष्टे पर कई फिल्में बन चुकी हैं पर बॉलिवुड में कई ऐसी आक्ट्रस हैं जो अपनी रियल लाइफ में इस रिष्टे को सह रही हैं। बॉलिवुड की टॉप फोर एक्ट्रस की सौतन और उनके पतियों से रूबरू करवाने वाले हैं। शादी रचाई थी जिन से उन्हें दो बच्चों का अश्यरवाद भी मिला। जिन में बेटी का नाम सारा अलिखान बेटे का नाम अबराहम अलिखान है। पर शादी के 14 साल के बाद ही दोनों के बीच उम्रे के फासले के चलते तलाग हो गया। जिसकी वज़़ से आज करीना कपूर की सौतन अमृता सिंग इनके पती सैफ अलिखान से अलग होकर अपने दोनों बच्चों के साथ रहती है। नमबर टू जूही चाबला नबे के दशक में अपनी चुलबली अदाओं से दर्शिकों का दिल जीतने वाली अबनी तुरी जूही चाबला ने बॉलिवुड को बहुत सी सूपर हेट फिल्में दी हैं जिन में इश्क, कयामत से कयामत तक और डर जैसी फिल्में शामिल हैं पर आपको बता दें कि जूही चाबला से शादी करने से पहले इन्होंने सुजाता बिर्ला से शादी की थी इसी किनाते सुजाता बिर्ला जूही चाबला की सौतन हुई जिनकी एक प्रेन क्रैश में मौत हो गई थी आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जूही चाबला की सौतन सुजाता बिर्ला प्रोफेशन से एक बिजनेस वुमन थी दिल वालों के दिल का करार लूटने वाली अब नीतरी शिल्पा शेटी ने विजनस्मेन राज कुंद्रा के साथ साल 2009 में घर बसाया था जो की अल्रेडी शादी शुदा थे और उन्होंने साधारन सी लड़की कविता से शादी की थी जो की लाइम लाइट से काफी दूर रहती थी पर शिल्पा की राज कुंद्रा की लाइफ में एंट्री हुई तो इनके पती ने कविता यानि की इनकी सोतन को तलाग दे लिया जुसके बारे में आज भी इनकी सोतन कविता अपना घर तोड़ने का इल्जाम लगाती है 90 के दशक की सबसे चर्चित अभिनेतरी महिमा चौधरी ने अपने अबने करियर में कई फिल्मों में दमदार आक्टिंग और डांसिंग से दर्शकों का मन मोह लिया था लेकिन अगर बात करें इनके पती और इनके सोतन के बारे में तो इनके पती का नाम बॉबी मुखर जी है जो की प्रोफेशन से आर्किटेक्चर हैं जिनसे इन्होंने साल 2006 में शादी की थी और इन्हें इस से शादी से एक बेटी आरियाना मुखर जी का अश्यरबाद मिया पर इनके हस्ते खेलते परिवार में एक मॉडल की नजर लग गई जिन्होंने इनके पती की लाइफ में एंट्री करके इनके रिष्टे को बिखेड दिया जिसके बाद से महिमा अपने पती से अलग रहती हैं हाला कि इन्होंने इनसे तलाक नहीं लिया तो दोस्तों आप इन अब इनेत्रियों में से किसके पती और सौतन से अंजान थे आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही बॉलिवर जगत से जड़ी ऐसे मसालेदार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें